जहां भारति बाजारों में चाइनीज समानों ने अपनी एक अलग ही जगह बना ली हैं तो वहीं भारती परम्परा को जीवित रखने के लिए कुछ लोग पूरी मेहनत के साथ काम करते हैं ताकि लोगों को भारती परंपरा और सब्वेता का एसास होता रहा है। जी यहां हम बात कर रहे हैं बिहार के बेगुस्तराइं की, जहां पर दिवाली के अफसर पर मिट्टे के दियों से पूचा पाट करना शुद माना जाता है। पतादी की मिट्टे के दिए बनाने का कारिये खास कर बिहार में कुमहार और परजापती जाती की लोग करती आई हैं लेकिन भारत के बाजारों में चाइनीज एलेडी से बना सामान इनके धंदे को मंदा करता जा रहा है वही खास बात ये भी है कि लाख नुकसान के बाद भ और दिये ही उपयोग में लाएंगे और इसी उम्मीद के साथ ये लोग मिट्टे के बरतन और दिये बनाते हैं जब इस बारे में मिट्टे के बरतन बनाने वाले खारीगर से बात की गई तो नोंने कहा कि आज के समय में मिट्टी के बरतनों की खरीदारी कम हो गई है जिसक हमसे सबस्टने साल कम्ले जा रहा है Kyus तरे शपहले से बिक्री था बहुत कम होरा है इसलिए हमको परव मLoगों पर है गडिबों लोगों पर उन्हें 17 समय कंप कर रहें altre यह सज्ड़ पर निए यह पर बहुत परवाब परहा है堂 जहां पर फोसजार अ Congressman pH checked गरीब लोगों को हमको बहुत दिक्कत हो रहा है। वह दूसरी और एक स्थाने दुकंदार बताते हैं कि चाइनीज सामानों के विकरी दिपावली में इतनी तादाद में होती है कि सालबर का खर्च हम लोग इसी विकरी से निकाल लेते हैं। हर एक साल से करीब 30%-35% रेट इंक्रीज बढ़ा हुआ। सब भी हम लोग तो पठना से माल लेके आते हैं। उद्रा माल लेके आते हैं। पिकरी में कोई कभी नहीं है मांगा होने के बावदूद भी पिकरी में कमी नहीं। और मैं करीब 57 साल से बेक रहा हूँ। बरहाल जो भी हो चीनेवी ग्यान और भारते परंपरा के इस जंग में अगर मिट्टे के दिये बन रहे हैं और बेक रहे हैं तो कहीं ना कहीं भारते सब्यता और संसकर्ती अभी स्थापित है। अब जिम्मेदारी हमारी बनती है कि जितना पैसा हम चायनिस सामानों की खरीदारी में लगाते हैं अगर उसका आधा मिट्टी से बने दिये और चीजों खरीदने में लगाएं तो ना सिर भारते सब्यता और परंपरा जिवित रहेगी बलकि सैकडों परिवारों की दिवा आने में मदद कर सकते हैं बेगो सराइस से जिवेश्तरून की रिपोर्ट